नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। संपादकीय से संबंधित इस वीडियो की शुरुआत करने से पहले हम यह देखते हैं कि कल जो प्रश्न पूछा गया था उसका सही जवाब क्या है। प्रश्न है कि पदोन्नति में आरक्षण निम्न में से किस अनुच्छेद से संबंधित है। चार ऑप्शन है। Option A 16(4), option B 16(4A), option C 16(4B), option D 16(5)। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी 16(4A। आज हम द हिंदू में पब्लिश एक कॉलम जिसका शीर्षक है does India's neighbourhood policy need reworking पर चर्चा करेंगे। और यह कॉलम जीएस पेपर टू में शामिल विषय भारत एवं इसके पड़ोसी देश के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। तो चलिए देखते हैं इस कॉलम को विस्तार के साथ। हाल ही में भारत के राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार और विदेश सचिव ने पड़ोसी देशों की यात्रा की। यह यात्रा न केवल पड़ोसी देशों को लेकर भारत की नई नीति का संकेत है, बल्कि पड़ोसी देशों के साथ संबंधों में नई ऊर्जा का संचार भी है। इस यात्रा का उद्देश्य है क्षेत्रीय सहयोग में वृद्धि करना। अब हम पड़ोसी देशों के संदर्भ में भारत की नीति से संबंधित विभिन्न प्रश्नों पर विचार करते हैं। पहला प्रश्न यह है कि क्या भारत को नए सिरे से नीति पर कार्य करने की आवश्यकता है? तो देखिए, हमें यह पता है कि भारत स्वतंत्रता के बाद से ही अपने पड़ोसी देशों के साथ सतत रूप से नीति को जारी रखे हुए है, परंतु यह संभव नहीं है कि एक ही समय सभी पड़ोसी देशों के साथ समान नीति अपनाई जाए। अब इसका क्या कारण है वह देखिए कि दक्षिण एशियाई क्षेत्र भौगोलिक रूप से जटिल है। पहला तो यह कि वैश्विक स्तर पर यह जनसंख्या का एक बड़ा क्षेत्र है, वहीं दूसरा कि इन क्षेत्रों के बीच में न्यूनतम एकीकरण है। न्यूनतम एकीकरण का कारण क्या है? पहला तो इन क्षेत्रों में आवाजाही के लिए अवसंरचना की कमी है, साथ ही साथ इनकी पारस्परिक निर्भरता भी काफी कम है। इसके अलावा इस क्षेत्र में चीन के प्रवेश के साथ और दूसरा भारत के पड़ोसी देशों के साथ अमेरिका का जो संबंध बढ़ रहा है, इन सब ने मिलकर भू राजनीतिक रूप से भारत की प्रतिस्पर्धा में वृद्धि की है। अगर भारत का मुख्य उद्देश्य पड़ोसी देशों के साथ संपर्क को बढ़ाना है तो पड़ोसी देशों के साथ भारत को लगातार वार्ता बनाए रखनी होगी। और भारत को यह भी ध्यान रखना होगा कि जब भारत घरेलू नीति का निर्माण करे तो उसमें विदेश नीति का पक्ष गौण ना हो जाए। यह बात इसलिए कही जा रही है कि अगर सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट के सभी प्रावधानों को लागू कर दिया जाता है तो आशंका इस बात की है कि बांग्लादेश के साथ भारत के संबंधों में अस्थिरता आए।
अब हम बात करते हैं दूसरे प्रश्न की कि क्या पड़ोसी देशों के साथ भारत को उदारता एवं सख्ती की नीति अपनानी चाहिए? तो भारत को अपने पड़ोसी देशों के साथ उदारता की नीति तो जरूर अपनानी चाहिए, परंतु सख्ती की नीति की बजाय स्पष्टता की नीति अपनानी चाहिए। अब यहां पर यह बात कि भारत अगर यह कहता है कि पड़ोसी देशों के प्रति भारत की जो नीति है उसका कारण इन पड़ोसी देशों का चीन के साथ उनकी निकटता है, चलिए यह मान भी लिया जाए, परंतु पड़ोसी देशों पर भारत यह शर्त नहीं थोप सकता है कि उन देशों को चीन के साथ क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए। जबकि पड़ोसी देशों की हम बात करें तो ये पड़ोसी देश भारत और चीन के मध्य संतुलन बनाते हैं। उन्हें केवल इस बात से मतलब है कि इन दोनों देशों में उन्हें किससे ज्यादा लाभ मिल रहा है। साथ ही ये पड़ोसी देश भारत से चिंतित रहते हैं क्योंकि भारत इस भौगोलिक क्षेत्र में सबसे बड़ा देश है। समस्या का समाधान यह है कि इस क्षेत्र में पारस्परिक निर्भरता का सृजन करना होगा और पारस्परिक निर्भरता का सृजन करके ही भारत दक्षिण एशियाई क्षेत्र में रणनीतिक लाभ को प्राप्त कर पाएगा। अब हम बात करते हैं तीसरे प्रश्न की कि क्या इस क्षेत्र में चीन के प्रतिरोध को रोकने का कोई उपाय है? हमें यह पता है कि दक्षिण एशियाई क्षेत्र के बाजार में खुली प्रतिस्पर्धा है। एक समय था जब भारत के पड़ोसी देश ज्यादातर भारत पर निर्भर थे और भारत पर भरोसा करते थे, परंतु यही देश अब पहले आओ और पहले पाओ की नीति पर भरोसा करते हैं। भारत ने पिछले कई वर्षों से इन पड़ोसी देशों में कई पहल की है। यह पहल है ऊर्जा, अवसंरचना, संपर्क, अनुदान और ऋण से संबंधित। इसका अर्थ यह नहीं है कि भारत का दृष्टिकोण उदार है, इसका अर्थ यह है कि भारत चीन से कड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना कर रहा है। दक्षिण एशियाई क्षेत्र में चीन के प्रतिरोध या प्रभाव को रोकने के लिए यह आवश्यक है कि भारत न केवल निवेश की मात्रा में वृद्धि करे बल्कि परियोजनाओं को सही समय पर भी पूरा करे। अगला प्रश्न है कि दक्षिण एशियाई क्षेत्र में अमेरिकी क्रियाकलाप में वृद्धि के क्या मायने हैं? तो भारत सरकार के द्वारा इस क्षेत्र से बाहर के देशों के साथ जो समन्वय और सहयोग की नीति अपनाई जा रही है, यह एक स्वागत योग्य कदम है। एक ऐसा समय था जब एक ही देश में ब्रिटेन, जापान, अमेरिका और भारत अलग-अलग विकास सहयोग कार्यक्रम चला रहे थे और इसका सीधा लाभ मिल रहा था चीन को, क्योंकि चीन इन देशों के बीच विभाजन और राज की नीति अपना रहा था। परंतु पिछले कई वर्षों से विकास सहयोग कार्यक्रम के दृष्टिकोण में परिवर्तन हुआ है।
अब भारत दक्षिण एशिया में ज्यादा खुलेपन के साथ सहयोग एवं समन्वय की नीति को अपना रहा है और इसका लाभ है। कैसे? श्रीलंका में जापान के साथ भारत अवसंरचना क्षेत्र में निवेश कर रहा है, वहीं कई राजनीतिक मुद्दों पर अमेरिका और भारत साथ-साथ हैं। यह इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि भारत संसाधन के मामले में चीन के साथ प्रतिस्पर्धा नहीं कर सकता। परंतु भारत को यह बात ध्यान रखनी होगी कि अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण एशियाई हित अलग हैं। इनका उद्देश्य चीन का प्रतिरोध करना है और चीन इन देशों का पड़ोसी नहीं है। इसलिए चीन के साथ प्रत्यक्ष गतिरोध को दूर करने के लिए भारत द्विपक्षीय वार्ता पर बल देता रहे। वर्तमान में सार्क की क्या भूमिका है? तो कुछ विशेषज्ञ सार्क को वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में अप्रासंगिक मानते हैं और भारत द्वारा सार्क की जो अवहेलना की जा रही है वह उसे उचित कदम ठहराते हैं। इसका क्या कारण है? इसका कारण यह है कि इनका मानना है कि पाकिस्तान का दृष्टिकोण क्षेत्रीय जुड़ाव को लेकर एकदम बदल गया है। पाकिस्तान खुद को चीन और खाड़ी या केंद्रीय एशियाई क्षेत्र के हब के रूप में देखता है। यही कारण है कि भारत ने इस पर अपनी प्रतिक्रिया दी है और भारत ने अपना ध्यान दक्षिण में हिंद महासागर क्षेत्र और पूर्व में बंगाल की खाड़ी के पार दक्षिण पूर्व एशिया में लगाया। तो पिछले चार वर्षों में भारत और पाकिस्तान के बीच उपमहाद्वीपीय विभाजन ने एक अलग अध्याय को देखा जो सार्क में ठहराव के रूप में प्रकट हुआ। साथ ही भारत ने BIMSTEC, Bay of Bengal Initiative for Multi Sectoral Technical and Economic Cooperation और BBIN मतलब बांग्लादेश, भूटान, इंडिया, नेपाल को पुनर्जीवित किया। परंतु कुछ विश्लेषक सार्क को प्रासंगिक भी मानते हैं। इनका यह मानना है कि लगभग सभी पड़ोसी देश सार्क में रुचि रखते हैं और इन पड़ोसी देशों का यह मानना है कि क्षेत्रीय सहयोग को बढ़ाने में सार्क की भूमिका उपयोगी है। और इनका यह भी कहना है कि अगर भारत सार्क को छोड़ता है तो फिर चीन का स्वागत किया जा सकता है और अगर यह होता है तो भारत की चुनौती इस क्षेत्र में और बढ़ जाएगी। तो कुल मिलाकर भारत अपने पड़ोसी देशों के लिए चीन का एक बेहतर विकल्प बने और पड़ोसी देशों के साथ समकक्ष की भूमिका निभाए, यही इस क्षेत्र के लिए भारत की उचित रणनीति होगी। इस प्रकार हमने यह देखा कि वर्तमान अंतर्राष्ट्रीय परिदृश्य में पड़ोसी देशों के साथ भारत की क्या नीति होनी चाहिए। ये रहा इससे संबंधित प्रश्न। प्रश्न है कि पड़ोसी देशों के संदर्भ में भारत की नीति पर अपना मत स्पष्ट करें। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.